भक्तों के मृत्यु के बाद उनका क्या होता है? साधकों, लोग यह जानते हैं कि जब व्यक्ति की मृत्यु होती है तब उसके कर्म अनुसार उसको स्वर्ग या नरक प्राप्त होता है। अगर अच्छे कर्म करता है तो देवगण आकर उसे स्वर्ग ले जाते हैं और अगर बुरे काम करता है तो यमदूत आकर उसे मारते हुए नरक ले जाते हैं। पर ये तो रही सांसारिक लोगों की कथा। पर भक्त मरने पर उसका क्या होता है ये बहुत कम ही लोग जानते हैं। आज इसी विषय पर बात करने वाले हैं, तो बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, पूरे भारत में सनातन धर्म का प्रसार करना यह हमारा मिशन है। अगर आपको हमारे प्रयास अच्छे लगते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस कीजिए। साधकों, जब भी इंसान हरे कृष्ण महामंत्र या भगवान का नाम रोज लेता है तो वो धीरे धीरे भगवान का भक्त बन जाता है और जब वो शरीर छोड़ता है तो उसे लेने के लिए श्री हरि के पार्षद आते हैं। अगर वो प्रेमी भक्त है तो उसे लेने के लिए स्वयं श्री हरि आते हैं। श्री हरि के पार्षद स्वर्णमय कांतिमान विमान लेकर आते हैं और बड़े सम्मान से उस भक्त को विमान पर बिठाते हैं। जैसे ही विमान उड़ना शुरू करता है तब मार्ग के आसपास सारे देवता, विद्याधर, चाणर, किन्नर, उपदेवता, महर्षिगण ये सारे लोग खड़े हो जाते हैं और उस भक्त पर पुष्प वर्षा करने लगते हैं। जैसे ही विमान ब्रह्मलोक तक आता है तब सारे ब्रह्मलोक के निवासी उसे प्रणाम करते हैं और ब्रह्मा जी स्वयं उस भक्त की पूजा करते हैं। पूजा खत्म होने के बाद विमान ब्रह्म ज्योति को भेद कर ऊपर चला जाता है। वहां से सदाशिव लोक को पहुंचकर वहां के सारे निवासियों से सम्मानित हो फिर से वो कैलाश धाम को पीछे छोड़ते हुए वैकुंठ लोक तक पहुंचता है। वहां के पार्षदों से फिर से सम्मानित हो विष्णु जी की आशीर्वाद ग्रहण करके फिर से उसके आगे बढ़ जाता है। मार्ग में वो अनेक दिव्य वैष्णव लोगों को देखता है और फाइनली साकेत धाम को पार करके गोलोक धाम को पहुंचता है। वहां के पार्षदगण ढोल बजाते हुए पुष्प वर्षा करते हुए उसको पालकी से गोलोक के दरवाजे तक लाते हैं। दरवाजे पर अनेक गोपियां आरती की थाली लेकर उसका इंतजार कर रही होती है। भक्त सामने आते ही उसकी विधिवत आरती करके सम्मान पूर्वक उसे अंदर लिया जाता है। गोलोक में आते ही उसे दिव्य गंगा नदी में स्नान कराया जाता है। स्नान के बाद दिव्य आभूषणों से सुसज्जित कपड़े पहनाए जाते हैं। उसके बाद उसे श्री कृष्ण जी के सामने लाया जाता है। ऐसे भक्त मरने के बाद उसकी ऐसी यात्रा होती है। अगर आपको इसके बारे में ज्यादा जानकारी चाहिए तो सनातन गोस्वामी की किताब पढ़िए। मित्रों, ऐसे भक्तों के साथ व्यवहार होता है, चाहे आप विष्णु जी के भक्त हो या आप राम, नरसिंह, वराह आदि किसी के भी भक्त हो, आपके साथ यही ट्रीटमेंट किया जाता है। बस अलग-अलग भक्तों को अलग-अलग वैष्णव लोक मिलते हैं, बस इतना ही डिफरेंस है। भक्तों को ऐसा रिस्पेक्ट मिलता है जिसकी कल्पना कोई नहीं कर सकता। अगर आप रोज हरे कृष्ण महामंत्र या श्री हरि का नाम लेंगे तो आपको भी ऐसा रिस्पेक्ट मिलेगा। भगवान के नाम में बहुत शक्ति है। जो नित्य श्री हरि का नाम लेता है वो बहुत जल्दी सिद्ध महात्मा बन जाता है। इसलिए भगवान चैतन्य कहते हैं कि जो लोग कलयुग में पर्याप्त बुद्धिमान है वो हरे कृष्ण महामंत्र के संकीर्तन में लगते हैं। हरे कृष्ण महामंत्र से ही हम कलयुग के दोषों से मुक्त हो सकते हैं और मरने के बाद गोलोक धाम को प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए आप नित्य 108 बार हरे कृष्ण महामंत्र का जाप अवश्य करें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर अवश्य कर दें। तो आज के लिए बस इतना ही। हरे कृष्ण।
दोस्तों, हम हमेशा सनातन धर्म के बारे में ऐसे ही गुप्त ज्ञान हमेशा लाते रहते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप क्या कर सकते हैं, आप इसे लाइक कीजिए, आप इसे शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपने परिवार वालों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ जरूर शेयर कीजिए। और थर्ड बात क्या है कि आप सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि आपको ऐसे ही बेहतरीन कंटेंट हमेशा इस चैनल से हमेशा मिलती रहेंगी। इसलिए आप क्या कीजिए, जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो stay blessed, stay awesome and go self made.